मैंने सिर्फ ये बोला कि उससे khalistani डरते हैं, और वो मैं आज दोबारा रिपीट करता हूं कि उससे khalistani डरते हैं। इनको सांप सूंघ जाता है लॉरेंस बिश्नोई के नाम से, ठीक है। उसने जो भी करा हो वो प्रो खाली। जो पन्नू है, पन्नू यूएस में बैठा है, पन्नू बोल सकता है, पर क्या वो यूएस में बैठे हिंदुओं को बोल सकता है तुम निकल जाओ? नहीं बोल सकता। वहीं पर तुमने इतना बड़ा जो तुमने मुंह खोल के तुमने एक बात करी है, तुमने भंड मारा है, सबूत लाओ पहली चीज। दूसरी, Jagmeet, you know, is pronounced as jug and rhymes with hug. जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं the Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। आज India और कनाडा का जो डिप्लोमेटिक मामला बिगड़ रहा था ना पिछले दो तीन दिन से, आज India ने एक और कदम उठाया दोस्तों। आज India ने बोला है कैनेडियंस को नो एंट्री, यानी कि जो कनाडा वासी Bharat आना चाहते हैं उनके लिए स्विच ऑफ कर दिया है, उनको वीजा नहीं दिया जाएगा। कारण बताया गया है वेबसाइट पे कि ऑपरेशनल कारण है, कुछ कुछ ऑपरेशनल कारण है, कुछ टेक्निकल कारण है, जो भी है, लेकिन उनको वीजा नहीं दिया जाएगा। अच्छा, ये जो मामला है ना अभी और बिगड़ेगा, और मैं आपको बताता हूं दोस्तों क्यों बिगड़ेगा, फिर मैं दूसरी खबर पे जाता हूं। ये मामला इसलिए बिगड़ेगा क्योंकि जस्टिन ट्रूडो ने भंड तो मार दी, उसको यह एहसास नहीं था जस्टिन ट्रूडो को कि जो कर रहा है इसके नताइज क्या होंगे। बोल दिया उसने कि साहब ऐसा है वैसा है, India ने मारा, ये मारा, हमें ऐसे पूरे इस तरफ इशारा हो रहा है। इशारे से कुछ नहीं होता boss, you have to give proof, आपको सबूत देना पड़ेगा। सबूत उसके पास है नहीं। और यही बात और लोग कह रहे हैं, जेसी सिंह है, सिख्स फॉर अमेरिका, ठीक है दोस्तों, ये आ, सिख भाई हैं और ये अमेरिका में हैं, तो सिख्स ऑफ अमेरिका के ये हेड हैं, he is the head of that organisation. इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात बोली, इनका इनसे ये स्टेज पे बैठे थे तो किसी ने माइक दिया, बोला कि आप क्या समझते हैं सिंह साहब इसके बारे में, तो उन्होंने बोला यार अभी तक उसने कोई प्रूफ थोड़ा ना दिया, he has not given any proof. जब ये Bharat गए थे जस्टिन ट्रूडो, तो इन्होंने एक बड़ा बैलेंस बयान दिया था, he had given a very balanced point of view. यहां पे आके पता नहीं क्या हो गया, यहां पे आके बिल्कुल जिसको कहते हैं कि बरखिलाफ, अचानक अचानक उल्टे पड़ गए। पहले उन्होंने बोला था कि हां जो सिख आबादी है, जो कनाडा में सिख आबादी है, उसमें से khalistani एक बहुत छोटा सा हिस्सा है, तो हमें लगा कि हो सकता है कि ओवर रिएक्शन का कुछ मामला हो, लेकिन अब लग रहा है कि जस्टिन ट्रूडो ने अपने लिए गड्ढा खोद लिया है। ये जैसी सिंह साहब हैं, जैसी सिंह साहब का बयान है, और सिंह साहब ये कहते हैं कि जस्टिन ट्रूडो ने अपने आप के लिए गड्ढा खोद लिया, क्योंकि देखो एंड में ना आप किसी के ऊपर भी इल्जाम लगा सकते हो, आपका हक है इल्जाम लगाना, आप फिंगर पॉइंटिंग कर सकते हो कि साहब इसने मेरे साथ गलत करा है, लेकिन सबसे पहले जो लोग मांगेंगे वो है प्रूफ। इसने क्या करा जस्टिन ट्रूडो ने कि पंद्रह बीस khalistani गए इसके पास और बोला कि ट्रूडो साहब, ट्रूडो साहब ऐसा है कि ये तो पक्का रॉ ने मारा है, पक्का भारतीयों ने मारा है इसको। उसने, अरे यार आपको बोलना चाहिए कि आपके पास क्या प्रूफ है।
जस्टिन ट्रूडो जो कर रहा है ना, फिर बयान आया, फिर बना बयान क्या आया उन्हीं का, जैसी सिंह साहब का, कि I think this is all political. वो कहते ये सिर्फ चुनाव जीतने के चक्कर में कर रहा है, लेकिन चुनाव जीतने के चक्कर में देखो, अगर खरगोश चुनाव लड़ता है ना, खरगोश चुनाव लड़ता है तो उसको शेर के जबड़े में हाथ नहीं देना चाहिए कि मैं शेर के जबड़े में हाथ दे दूंगा, लोग बोलेंगे कितना बहादुर खरगोश है। खरगोश बहादुर नहीं होता, खरगोश शेर की खुराक होती है। ये खरगोश को समझना चाहिए। There is a very fine line between being brave and being stupid, and Justin Trudeau was caught being stupid. तो दोस्तों ये है दो बयान मैंने आपके सामने रखे, एक मैंने एक्शन रखा आपके सामने और जो सिंह साहब ने बयान दिया वो भी मैंने आपके सामने रखा। अब चलते हैं अगली खबर पे। दोस्तों अभी भी बयान आया लॉरेंस बिश्नोई का कि जो सुखदूल सिंह है, जिसको सुखद दुनेके भी बोलते हैं, उसको मारने का ऑर्डर मैंने दिया। ये बोल रहा है, ये लॉरेंस बिश्नोई बोल रहा है, ये कबूल कर रहा है, इसने ओपन कर दिया कि उसको मैंने ठोका। अब ये देखो, मैंने बहुत पहले एक बार बोला था, एक मैंने किसी और वीडियो में ये बात बोली थी कि khalistani लॉरेंस बिश्नोई से डरते हैं। तो खालिस्तानी मुझे क्या बोलने लगे फोन करके कि आपने तो लॉरेंस बिश्नोई को हीरो बना दिया, आपने लॉरेंस बिश्नोई को हीरो बना। ओ भाई, मैंने कहां हीरो बनाया उसको? वो तो जेल में है, उसने कोई क्राइम करा होगा तभी तो जेल में है लॉरेंस बिश्नोई, उसने कुछ करा होगा तभी तो जज साहब ने बोला कि भाई आपको हम जेल भेज रहे हैं। मैंने हीरो, मैंने सिर्फ ये बोला कि उससे खालिस्तानी डरते हैं, और वो मैं आज दोबारा रिपीट करता हूं कि उससे खालिस्तानी डरते हैं। इनको सांप सूंघ जाता है लॉरेंस बिश्नोई के नाम से, ठीक है। उसने जो भी करा हो, वो प्रो खालिस्तानी हो, वो एंटी खालिस्तानी हो, उसने खालिस्तानियों को वेपन सप्लाई करे हो ना करे हो, जो भी उसने करा हो, that is not my headache, वो मेरा प्रॉब्लम नहीं है। वो Bharat के जो जस्टिस सिस्टम है, Bharat का लॉ एंड ऑर्डर का सिस्टम है, उसका प्रॉब्लम है। उन्होंने जेल में डाल दिया उसको भाई, लेकिन वो कहता है कि मैंने इसको सुखा दुनेके को मैंने निपटाया है। ये बेसिकली क्या हो रहा है कि गैंग वॉर्स चल रहे हैं। मैंने हैशटैग चलाया था इसका, गैंग्स ऑफ कनाडा। मैं आपको बता रहा हूं ये गैंग वॉर्स चल रहे हैं दोस्तों, और ये गैंग वॉर ना रुकने वाले गैंग वॉर्स हैं। अब देखिए और कितने के, इससे क्या होगा। कल गुरपतवंत सिंह पन्नू, हमने तो मजाक उड़ाया था उसका, कर, कर पन्नू ने क्या बोला था, हिंदू तुम निकल जाओ कनाडा से, ठीक है। ये बोल पाया क्यों? वो इसलिए बोल पाया क्योंकि भाई यूएस में बैठा हुआ है। जो पन्नू है, पन्नू यूएस में बैठा है, पन्नू बोल सकता है, पन्नू बोल सकता है, पर क्या वो यूएस में बैठे हिंदुओं को बोल सकता है तुम निकल जाओ? नहीं बोल सकता। वहीं पे कर देगी पुलिस उसको रफा दफा, final full and final settlement उसका हो गया, हाथ में कागज पकड़ा देगी कि सुन तू चले जा बेटा अपने पिंड, you you not you not fit enough to be here, उसको निकाल देगी। तो उसको पता है, तो वो बड़ा सेफ खेल के धमकियां दे रहा है। और यहां पे ये लॉरेंस बिश्नोई ने इतना बड़ा कांड कर दिया दोस्तों। और दोस्तों एक और खबर है कि एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जो India का प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, उसने ठोका पीटी शुरू कर दी। उसने पूरे पंजाब में और और जगह रेड्स चल रही हैं, लोगों के नाम आ गए हैं एनआईए की वेबसाइट में, और एक एक करके वो नाम फ्लैश आपकी आंखों के सामने अभी आप देख सकते हैं कौन कौन है, आप देख सकते ये लोगों के पीछे अब एनआईए पड़ गई है।
इसमें से कई खालिस्तानी हैं। और बोला है कि इस खालिस्तान के पूरे मामले को एनआईए पड़ी थी पिछली बार हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के पीछे दोस्तों, और हुर्रियत के पीछे इतनी बुरी तरीके से एनआईए पड़ी कि स्टोन पेल्टिंग खत्म हो गई कश्मीर में। जो शटर डाउन होते थे ना, ये गिलानी करता था कि मैं अब बंद कर कश्मीर, बंद करो कश्मीर, पत्थर फेंको से, ये सब बंद हो गया, आजकल नहीं होता। हाँ एनकाउंटर होते हैं, हाँ हमारे भाई वीरगति को प्राप्त होते हैं, हाँ टेररिस्ट होके जाते हैं, ये बात सच है, लेकिन ये पूरा जो हुर्रियत वाला मामला है वो खत्म हो गया। अब उसी मैदान में उतर गया एनआईए अगेंस्ट खालिस्तानीज। और मैं एक बात बताऊं, खालिस्तानी हो जो तुम कनाडा में हो, थोड़ा सा जस्टिन ट्रूडो को एक बढ़िया सी मोटी सी पंजाबी में गाली दे देना इसको। क्यों? क्योंकि तुम्हारे जितने भी भाई हैं India में, तुम्हारा जितना भी सपोर्ट सिस्टम है, आज मैं तुम्हें बता रहा हूं, आज की डेट नोट डाउन कर लो, ठीक है भाई, आज की डेट नोट डाउन कर लो। आज 21 सितंबर है, today is twenty first of September. आज से सात दिन लगा लो तुम, सत्ताईस पकड़ लो, मोटा मोटी सत्ताईस सितंबर पकड़ लो, तुम देखना इनका क्या होगा खालिस्तानियों का। तुम्हारे जितने भी खालिस्तानी ड्रग लॉर्ड्स, जितने भी तुम्हारे smugglers, drug suppliers, mafia contract killers जितने भी हैं, ठीक है, ये सब ठोके जाएंगे। You can't fight against the state यार। ये तुम लोगों में बहुत, ये म्यूजिक वीडियो में ऐसे ऐसे करके तुम लोग एक्चुअली सोचते हो म्यूजिक वीडियो सही है, तुम लोग एक्चुअली सोचते हो कि तुम बहुत तीस मार खान हो। अब भी कर देंगे खत्म तुम्हें, जेल में जाओगे सबके सब, सबके सब खालिस्तानी जेल जाओगे। जिसने काम करा गलत, जिसने कानून तोड़ा है वो जेल जाएगा, ठीक है जी। दोस्तों पंजाब पुलिस ने गोल्डी बरार के खिलाफ रेड शुरू कर दी है, उसके ठिकानों पे, नोन ठिकानों पे रेड शुरू कर दी है गोल्डी बरार के। गोल्डी बरार कौन है? गोल्डी बरार वो बंदा है जिसने क्लेम करा था कि मैंने सिद्धू मूसेवाला को मारा है, और वो भी, उसका भी राब्ता बनता है लॉरेंस बिश्नोई गैंग से। उसके पीछे एनआईए पड़ गई और उसको पकड़ने के चक्कर में एनआईए घूम रही है। अब देखिए क्या होता है दोस्तों आगे, मामला बहुत इंटरेस्टिंग हो गया। और पूरा जो खालिस्तानी नेटवर्क है, देखिए कभी-कभी ऐसा होता है ना कि एक कहावत है अंग्रेजी में, ठीक है, with the best of intentions the worst of deeds are done. अब इसको उल्टा ले लीजिए ना, इसको उल्टा फेरिए जरा। खालिस्तानियों के लिए इसके बड़े अच्छे इंटेंशंस थे जस्टिन ट्रूडो को। जस्टिन ट्रूडो दिल में बड़ी एक, जिसको कहते हैं कि बड़ी मुलायम सी, एक बड़ी प्यारी सी, बड़ी वार्म सी जगह है खालिस्तानियों के लिए इसके दिल में, पर इसकी हरकतों की वजह से ये ठोके जा रहे हैं बेचारे। क्यों? अब मैं बताता हूं। जस्टिन ट्रूडो की वजह से ही ये दुनेके का मर्डर हुआ है। क्या हुआ है कि जस्टिन ट्रूडो ने तालाब हिला दिया बहुत ज्यादा जब उसने Bharat के खिलाफ स्टेटमेंट दिए। Bharat ने क्या करा, ठीक है हम ये बंद कर देंगे, वो बंद कर देंगे, कर, और Bharat क्या ही करेगा, Bharat ने कर दिया वो, राइट। अब इनके बीच में झगड़ा चल गया खालिस्तानियों के बीच में। अब खालिस्तानियों के बीच में क्यों झगड़ा चल गया? खालिस्तानियों के बीच में झगड़ा इसलिए चल गया दोस्तों क्योंकि अब जस्टिन ट्रूडो से यह सवाल पूछे जा रहे हैं कि तुम खालिस्तानियों को सपोर्ट क्यों कर रहे हो।
जस्टिन ट्रूडो पब्लिकली, अंदर से नहीं, पब्लिकली इनसे थोड़ा सा पीछे हट गया, क्योंकि अब Bharat सवाल पूछ रहा है। पहले Bharat पूछ रहा है कि boss where is the proof, सबूत लाओ, तुमने इतना बड़ा जो तुमने मुंह खोल के तुमने एक बात करी है, तुमने भंड मारा है, सबूत लाओ, पहली चीज। दूसरी चीज, Bharat कह रहा है कि Canada is a terror supporter, तुम टेररिस्ट को सपोर्ट कर रहे हो। ये वही लोग हैं जिन्होंने खालिस्तान का टेररिज्म करा, वही लोग हैं जिन्होंने हवाई जहाज उड़ा दिया, ठीक है, है कि नहीं? अब Bharat ये पूछ रहा है, तो वो डिस्टेंस, जब आप स्टेट आपसे डिस्टेंट हो जाता है तो रिसोर्सेज फिर आपको वो नहीं मिल पाता जो कैनेडियन गवर्नमेंट इनकी हेल्प कर रही है। तो इनके बीच में अब लड़ाइयां शुरू हो गई, और लड़ाइयां होंगी है, और लड़ाइयां। मैं तो जस्टिन ट्रूडो को ये कहता हूं कि डुनिक के जो मारा गया, तुम ये भी बोल दो इसको भी रॉ ने मरवाया है, बोल दो। तुमने पहले भी झूठ बोला था निज्जर के मामले में, तुम दोबारा झूठ बोल दो, how does it matter to you? तो दोस्तों, एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जिसका नाम है चंद्रा आर्या, और ये हिंदू हैं और ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है कैनेडियन पार्लियामेंट के, और ये जस्टिन ट्रूडो की पार्टी के हैं, और इन्होंने आवाज उठाई है जस्टिन ट्रूडो के खिलाफ, तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ इन्होंने आवाज, क्योंकि गुरपतवंत सिंह पन्नू ने थ्रेटन करा है, और जो कनाडा में जो खालिस्तानी हैं, पन्नू तो अपना यूएस का है, जो कनाडा में जो खालिस्तानी हैं उनके साथ मिलके थ्रेट दी गई है। अब ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो चंद्रा आर्या जी हैं, आर्या साहब ये कह रहे हैं कि साहब एक बात बताओ, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच के चलते आप किसी को धमका दोगे कि हम तुम्हें मार देंगे? ये तुम्हारी फ्रीडम ऑफ स्पीच है? ये बात मुझे समझ में नहीं आई। क्या बोला मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चंद्रा आर्या ने? और यही चीज है, देखिए वो बात जो कर रहे हैं ना चंद्रा आर्या साहब, वो बात तो कर रहे हैं लॉजिकल कि आप किसी को मार देंगे, आप किसी को काट देंगे, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं हो सकती, राइट। लेकिन ये बात क्या जस्टिन ट्रूडो मानेगा? वो कभी नहीं मानेगा यार, वो कभी नहीं मानेगा। उसने वो खालिस्तानियों, उसको पता है कि अगर उसको प्रधानमंत्री बना रहना है तो फिर उसको ये सब करना पड़ेगा, उसका करना ये जरूरी है। खालिस्तानियों के सपोर्ट के बिना नहीं। वो जगमीत है जो ना बंदा, जगमीत सिंह, जगमीत सिंह जो पॉलिटिशियन है, जगमीत की पार्टी तो सपोर्ट कर रही है उसको, तब तो प्रधानमंत्री बना है। कल अगर ये रूल ऑफ लॉ की बात करता है कनाडा में, अगर ये कहता है कि नहीं यार धमकी वमकी मत दो, प्यार मोहब्बत से रहो, वो हार जाएगा, क्योंकि खालिस्तानी है ही टेररिस्ट, और Jagmeet Singh is a terror supporter. भाई जो जगमीत सिंह है, फोटो दिखाओ जरा जगमीत की, this man is a terror supporter. ये दिल से टेररिस्ट है, ये दिल से खालिस्तानी है, चाहे मुंह पे ये प्यार मोहब्बत की बातें करता हो, चाहे मुंह पे ये प्यार मोहब्बत की, ये इसने अपने नाम को प्रोनाउंस कैसे करते हैं ट्विटर पे ये दिखाया है कि Jagmeet you know is pronounced as Jug and rhymes with hug. ये देखो मोहब्बतें देखो, और बैठता उठता किसके साथ है? खालिस्तानियों के साथ। ये तो इसकी कारकर्दगी है भैया। और दोस्तों आखिरी खबर आज की स्विट्जरलैंड से आई है कि स्विट्जरलैंड में बुरखा बैन हो गया। अभी इजिप्ट ने करा था बुरखा बैन, स्विट्जरलैंड में बुरखा बैन हो गया, फ्रांस में बुरखा बैन हो गया, लेकिन Bharat में कोई कुछ इसके ऊपर आवाज नहीं उठा रहा। क्यों? अगली सर्दियों में जाना है ना इनको स्विट्जरलैंड में स्कीइंग करने के लिए, और गर्मियों में जाना है ऐशो आराम करने के लिए। हमारे लेफ्ट वाले बहुत अमीर हैं भाई, ये आप और हम जाते हैं नैनीताल और शिमला, ये सब लोग स्विट्जरलैंड जाते हैं। अब स्विट्जरलैंड ने बुरखा बैन कर दिया, ठीक है, उन्होंने बोला नहीं चलेगा, कुछ भी नहीं चलेगा यहाँ पे, जाओ। और सबके लिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ मुसलमानों के लिए करा। फ्रांस ने तो यहां तक बोल दिया तुम क्रॉस नहीं पहन सकते।
तुम्हारा रिलीजन तुम घर के अंदर पहनो क्रॉस, तुम्हें जो करना करो घर के अंदर, कोई नहीं, नोबडी। इस टाइप की सेक्युलरिज्म जो है ये यूरोप में अब जन्म ले रही है। इस टाइप की सेक्युलरिज्म फ्रांस की तो बहुत पहले की है, अब स्विट्जरलैंड ने भी बोल दिया कि burqa is banned, you can not wear the burqa in public. तो दोस्तों यहां पे हमारा वीडियो खत्म होता है। अब हम आते हैं क्वेश्चन और आंसर्स पे। पहला सवाल है दोस्तों, ईशा ट्रिपल जीरो नाइन, ईशा जी नमस्कार sir, how can India trust Canada on any evidence और investigation conducted by counterpart? यानी कि ये पूछ रही हैं ईशा जी कि Bharat कनाडा पर कैसे विश्वास कर सकता है, कनाडा के पास कोई सबूत नहीं है या कोई सबूत वो पेश भी करता है तो इनकी इन्वेस्टिगेशन पे हम कैसे भरोसा कर सकते हैं। कैनेडियन गवर्नमेंट ने तो ऑलरेडी वो डायरेक्शन शेप कर दिया, यानी कि एक नैरेटिव ऑलरेडी इन्होंने चला दिया है कि भैया सीनियर इंडियन डिप्लोमेट के ऊपर एलिगेशन हम लगा रहे हैं और वो मुलव्विज़ है इसमें और वो इन्वॉल्व है इसमें, right. So how can India trust Canada? India has been voicing concern over Khalistanis. अब इन्होंने बोला कि भाई India बोल रहा है लगातार, why should the Canadian freedom of speech and expression come at a cost of Indian integrity and sovereignty? Isha ji देखिए दो तीन चीजें हैं। कनाडा ने, देखिए आप, आपकी बात सही है, I agree with you. Canada ने क्या बोला? कनाडा कहता है Bharat से कि भाई ये जो चीजें हैं इसमें आप इन्वेस्टिगेट करने की हमारी मदद कीजिए। ये कनाडा ने बोला था दो दिन पहले कि India should help us with the investigation. ये कनाडा, ये ट्रूडो पागल है, इसका दिमाग काम नहीं करता, बचपना है, I don't know what is the problem with him. आप इन्वेस्टिगेट क्यों कर रहे हैं? आपके पास तो प्रूफ होनी चाहिए, आपने इल्जाम लगाया है ना। अगर आपके पास प्रूफ है तो फिर आपको इन्वेस्टिगेशन क्या चाहिए? मुझे ये बात आप खुद सोचिए ईशा जी, मैं आपसे बात कर रहा हूं, आप एक बात बताइए, कनाडा ने बोला कि Bharat ने मारा है, फिर कह रहा है कि आप इन्वेस्टिगेट करिए हमारे साथ। ओ भाई साहब, अगर आप ये मानते हो कि Bharat ने मारा तो दुनिया के सामने आप सारे एम्बेसीज में, सारे हाई कमीशंस में, यूनाइटेड नेशंस में सबको प्रूफ भेजिए कि भाई Bharat के कॉन्ट्रैक्ट किलर थे जिसने मार दिया निज्जर को। आप वो काम कर, वो काम आप कर नहीं रहे, आप Bharat से कर, और आप Bharat को कह रहे हो कि तुमने मारा है और तुम ही हमारी हेल्प करो। अगर Bharat ने भगवान ना करे मारा भी हो, अगर Bharat ने मारा भी हो तो फिर Bharat आपकी क्यों मदद करेगा? ये तो बचपना है ट्रूडो का। And you're right, see I tell you what, मुझे नहीं लगता कि ट्रूडो इससे आसानी से निकल पाएगा कि ट्रूडो कोई एविडेंस मैन्युफैक्चर करे, क्योंकि आज की तारीख में ना लोग इतने बेवकूफ नहीं है। ये सब पाकिस्तान में चलता है एक्चुअली, कि कुछ भी बोल दिया कि Bharat चांद पे नहीं पहुंचा और चांद पे तो चांद से नूर आता है तो कोई साजिश है, और ये सब पाकिस्तान में चल जाता है क्योंकि जाहिल लोग हैं, कम पढ़े लिखे हैं। दुनिया भर में ऐसे लोग नहीं हैं। ये कुछ करने की कोशिश करेगा, लोग कॉलर पकड़ लेंगे इसका कि पुत्र बैठ जाए इधर, पहले समझा तू बकवास क्या कर रहा है। तो I don't think it is possible that way. दूसरा दूसरा सवाल है दोस्तों, आशा आशा नविनु, आशान विनु, Hello, Major Saab, don't you think the West has chosen Canada to put pressure on India? The objective is to bring India to their side and condemn Russia for its actions in Ukraine. Please share your opinion. Ashan Vinu, नहीं जी, मुझे ऐसा नहीं लगता कि वेस्ट ने जानबूझ के कनाडा के थ्रू Bharat के ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश करी है यूक्रेन की वजह से, क्योंकि देखिए बात यह है कि ना, Bharat एक मैं बात बताऊं, अब दुनिया थोड़ा सा इरिटेट होने लगी यूक्रेन से। The world has started getting irritated. कोई भी चीज ज्यादा लंबी खिंच जाती है ना, वो च्युइंगम की तरह होती है। पहले तो मिठास आती है उसमें, पर आपने देखा है कि पंद्रह मिनट के बाद च्युइंगम में मिठास नहीं आती, सिर्फ जुगाली कर रहे होते हैं, जैसे जानवर करते हैं ना जुगाली, that's all that you doing. ये जुगाली चल रही है यूक्रेन की, और मुझे ऐसा नहीं लगता कि ऐसा कुछ है। पर हाँ, Bharat के ऊपर अलग अलग किस्म से प्रेशर डाला जाएगा कि Ukraine, Russian so called aggression into Ukraine Bharat condemn करे, और Bharat वो करने नहीं वाला। ये जो प्रेशर डालें, क्या दो कौड़ी का आदमी है जस्टिन ट्रूडो, इसको पूछ रहा है कोई दुनिया में। अगर दुनिया की साजिश भी है कि Bharat को यूक्रेन की तरफ लाने की, तो I think ये साजिश बहुत हल्की साजिश है। Canada is hardly an economy, हमसे छोटी इकोनॉमी है, पॉपुलेशन में हमसे छोटी है, जीडीपी में हमसे छोटी है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में हमसे छोटी है, और इज्जत में तो हमारे सामने कुछ भी नहीं है। कनाडा को पूछता कौन है? प्रमोद देसाई, प्रमोद जी नमस्कार। So how come if this is much known about these criminals, their citizenship is not revoked by the Canadian government? False declaration will and should be punished. Canadian government is willfully blind to these activities. Otherwise, how do they manage to obtain Canadian citizenship? Pramod Desai साहब का यह मानना है कि भाई अगर ये सब जानकारी है, जो मैंने कल जानकारी दी थी, मैं सोचता हूं कि देसाई साहब उसी के बारे में बात कर रहे हैं, जो मैंने कल बोला था कि इसने ये गुनाह करे, ये गुनाह करे, फिर ये कह रहे हैं कि इन्होंने सिटीजनशिप कैसे दी इनको। और भाई देखिए, बात यह है कि ये सब पॉलिटिक्स है। जब जगमीत सिंह जाता है और जस्टिन से बोलता है कि जस्टिन पाजी तो तुसी हेल्प करो साड़ी, ये अपने khalistani बच्चे आए हैं, इनकी हेल्प करो, तो क्या करेगा जस्टिन? जस्टिन पॉलिटिक्स के लिए जस्टिन ने रूल ब्रेक करा, इसके बाप ने भी यही काम करा था। मैं तो एक और वीडियो बनाने वाला हूं, जस्टिन का जो करप्शन है, जस्टिन ने जो पैसे खाए हैं, जस्टिन जो आगा खान के घर में रहा था और आगा खान का पेड हॉलिडे इसने लिया था, ये सब के बारे में मैं आपको बताऊंगा। इसके बाप ने क्या पैसा खाया आगा खान से, इसका क्या रिलेशन है, मैं सारा का सारा इसका पर्दाफाश करूंगा और कहां कहां पे जस्टिन फंसा है। चलो, ये बहुत चोर है, ये ये दूसरा ज़ेलेंस्की है, छोटा ज़ेलेंस्की है। ये ज़ेलेंस्की ने बड़े हाई लेवल पे खाया है, ये थोड़ा पॉकेट मार टाइप का, इसने छोटा छोटा खाया है। ये बाद में किस दिन बात होगी। तो मुझे ऐसा लगता है देखिए कि विलफुली इग्नोर कर रहे हैं। आप ही कह सकते हैं ना कि भाई ये आपके इन्वेस्टिगेटिंग मेथड्स में हमें शक है और हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, उनकी मर्जी है भाई, नहीं मानते नहीं मानते। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर is कि ये क्रिमिनल हैं, ये सारे के सारे khalistani, they are criminals. Justin Trudeau ना माने कोई बात नहीं, सानू की बात यह है कि रह तो ये कनाडा में रहे हैं, ये गोलियां कनाडा में चला रहे हैं, Bharat में चला नहीं रहे, क्योंकि Bharat में चलाएंगे तो थैंक यू हो जाएगा इनका, जेल में जाएंगे ये लोग। ये कनाडा में चला रहे हैं, ठीक है, गंद मचाओ कनाडा में, मुझे क्या। आखिरी सवाल दोस्तों है, ये है सूर्य प्रकाश गुथाला। गुड इवनिंग मेजर भाई। चलो गुड, एक ने तो भाई बोला यार, बाकी सब भाई हैं बिल्कुल। गुड इवनिंग मेजर भाई। One of my school friend who stays in Toronto recently visit India told me that following during discussion all Sikhs who visit Gurdwara in Toronto Have to give their 10% of their income irrespective of the support to Khalistan. Khalistan has become their brand to force collection in Gurdwara, and this money is used for the political party. Such a shame that all Sikhs, irrespective of the support of Khalistan. हाँ, ये बात मैंने भी सुनी, अब ये नहीं मुझे पता टेन परसेंट है कि नहीं है, बट हाँ ये है कि ये बात सच है कि कनाडा में भी जो सिख हमारे भाई बहन रहते हैं ना, उसमें से निन्यानवे परसेंट खालिस्तानियों को सपोर्ट नहीं करते। इतना तो मुझे सिखों ने खुद फोन करके बोला है, अमेरिका के, ऑस्ट्रेलिया के, यूके के, कि साहब ये खालिस्तानी पागल हैं, ये जानवर हैं ये लोग, हम इनको सपोर्ट नहीं करते, लेकिन ये गुंडा एलिमेंट है, क्रिमिनल एलिमेंट है, माफिया एलिमेंट है, तो हमें जानबूझ के इनको पैसा देना पड़ता है, हमें बोलना पड़ता है कि ठीक है चलो जो ये करते हैं हम अग्री नहीं करते। सिखों ने यहां तक बोला है कि साहब गुरुद्वारा साहब के अंदर ये इलीगल एक्टिविटीज करते हैं, हमें नहीं अच्छा लगता, हमारा दिल टूटता है, लेकिन क्या करें, हमें डर लगता है, ये क्रिमिनल लोग हैं, ठीक है, ये ये मारेंगे पीटेंगे गोली वोली चलाएंगे, इसलिए हम लोग शरीफ लोग हैं साहब। ये सिखों की बात है, सिख कह रहे हैं कि साहब हम लोग शरीफ लोग हैं, हम नहीं नहीं इनके साथ भिड़ना चाहते। और यार देखो साहिब, आपने भी दोस्तों एक बात सुनी होगी और आपने देखा भी होगा, अगर आप जा रहे हैं ना, एक परिवार जा रहा है, हस्बैंड वाइफ, दो बच्चे, बूढ़े माँ बाप साथ में चल रहे हैं सड़क पे, आप देखते हैं चार पांच कुत्ते वहां पे खड़े हुए हैं, ठीक है, जो कि ग्राउल कर रहे हैं या एग्रेसिव हैं, तो आप अपना रास्ता बदल लेते हैं, आप उन कुत्तों को अवॉइड करते हैं। तो ये जो परिवार है ना, ये जो परिवार है जो जा रहा है चुपचाप, ये हमारे सिख भाई बहन है। ये जो चुपचाप एक डिसेंट शरीफ परिवार जा रहा है, वो जो कुत्ते हैं वो खालिस्तानी है, तो वो उनको अवॉइड कर रहे हैं, दैट्स इट. तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आपको? अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, Bharat माता की जय।